हेलो फ्रेंड्स, मैं विशाखा आप सबका बहुत स्वागत करती हूँ Vishakha's kitchen चैनल में। आज मैं आपको halwa fish fry यानी ब्लैक पॉम्फ्रेट fish fry कैसे बनाते हैं वो भी green masala में, उसकी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको फ़िश खाना पसंद है तो ये डिश आपको बहुत पसंद आएगी। सो फ्रेंड्स, इसके इंग्रेडिएंट्स को हम देख लेते हैं। halwa यानी ब्लैक पॉम्फ्रेट लिया है एक, और उसे मैंने साफ़ करके लंबाई में कट किया है इस तरह। green masala बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे फ्रेश धनिया, आधा छोटा बंच लिया है मैंने। अदरक लेंगे हम 1 इंच इतना, हरी मिर्च लेंगे 4 से 5, 12 लहसुन लेंगे हम, धनिया पाउडर लेंगे हम आधा छोटा चम्मच। फ़िश को मैरिनेट करने के लिए यहाँ पर मैंने 2-3 बड़े चम्मच इमली का पल्प लिया है। इसके अलावा आप नींबू का जूस या कोकम का जूस इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक लेंगे स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर लेंगे हम आधा छोटा चम्मच, बारीक सूजी लेंगे हम आधा कप और चावल का आटा लेंगे हम 3 बड़े चम्मच। हरा मसाला बनाएंगे। सो ब्लेंडर जार में सबसे पहले हम फ्रेश धनिया के पत्ते हैं वो डाल देते हैं। उसी के साथ हम अदरक है वो भी डालेंगे, लहसुन डालेंगे, 4-5 हरी मिर्च डालेंगे। जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग से आप हरी मिर्च को कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच इतना धनिया पाउडर डालेंगे। अब ढक्कन लगाएंगे और इसे हम बारीक पीस लेंगे। स्मूथ पेस्ट होनी चाहिए इसकी। अब halwa fish यानी ब्लैक पॉम्फ्रेट के पीसेस लेंगे, उसे हमें मैरिनेट करना है इमली के पल्प से। सो यहाँ पर मैं 3 बड़े चम्मच इमली का पल्प यूज़ कर रही हूँ। इमली की जगह आप 2 नींबू का जूस या फिर विनेगर या कोकम जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक ऐड करेंगे और फ़िश को हम अच्छे से कोट करेंगे। इमली का पल्प अच्छे से लगना चाहिए हर एक फ़िश के पीसेस को। और फ़िश को हमें 10 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रखना है। 10 मिनट होने के बाद हमने जो green masala बनाया है वह अब सारा मसाला फ़िश के ऊपर हम डालेंगे। अब आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर भी डालेंगे। अब अपने हाथ से green masala है वो फ़िश के पीसेस को अच्छे से लगाएंगे। केयरफुली करें क्योंकि इसमें मिर्च है, सो आपके हाथों में इससे जलन हो सकती है। सो आप हैंड ग्लोव्स पहन के मसाला लगा सकते हैं फ़िश को। दोनों तरफ से हम लगाएंगे, मसाले का स्वाद फ़िश में आएगा और ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। फ़िश को अब मसाला अच्छी तरह से लग गया है। इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। इसे मसालों का जायका फ़िश में आएगा। एक प्लेट में हम सूजी लेंगे और चावल का आटा है वो भी डालेंगे इसमें। अब दोनों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हम फ़िश को कोट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। मैरिनेट किया हुआ फ़िश का पीस लेंगे, उसे हम बनाया हुआ रवा और चावल का जो मिश्रण है उसमें हम अच्छे से डस्ट करेंगे। दोनों तरफ से इसे हमें कोट करना है, देखिए ऐसे। अब इसे हम प्लेट में रख देते हैं। इसी प्रकार हम सारे फ़िश के पीसेस है उसे हम इस मिक्सचर में कोट करेंगे। इससे फ़िश बाहर से Crispy बनेंगे।
अब फ़िश को हम शैलो फ्राई करेंगे। इसके लिए पैन को हम हाई फ्लेम पे रखेंगे और उसमें हम 5-6 बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। यहाँ पर हम फ़िश को शैलो फ्राई कर रहे हैं। फ़िश को पैन में रखने से पहले पैन अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब रवा और चावल के आटे से कोट किया फ़िश को हम केयरफुली पैन में रखेंगे। एक बैच में हम 4-5 पीसेस को फ्राई करेंगे और फ्लेम को हम मीडियम पे रखेंगे और मीडियम आंच पर फ़िश को फ्राई करेंगे। फ़िश को कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फ़िश के पीसेस के साइज़ और उसके थिकनेस पे डिपेंड करता है उसका कुकिंग टाइम। 4-5 मिनटों तक हमें एक साइड को कुक करना है। एक साइड से Crispy होने के बाद दूसरी साइड को हम पकाएंगे और फ़िश को हम केयरफुली फ्लिप करते हैं। अब जो दूसरी साइड है उसे भी हम 4-5 मिनटों तक फ्राई होने देते हैं। इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो फ़िश अंदर से जूसी नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, अब हमारा halwa fish fry तैयार है। ये दोनों तरफ से अब गोल्डन और Crispy बन गया है। सो इसे हम प्लेट में निकाल देते हैं और इसी तरह हम बाकी के फ़िश है उसे भी फ्राई कर लेंगे। So friends, yummy halwa fish fry तैयार है सर्व करने के लिए। इसे आप लेमन स्लाइस के साथ सर्व करें। इसे हम एज ए स्टार्टर भी खा सकते हैं या फिर रोटी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे आप ज़रूर बनाइए और आपका फीडबैक आप मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। ऐसे ही आगे की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक करें और इसे शेयर करें। Thank you for watching. Have a nice day. Stay healthy.